हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Heart Failure. इसको पढ़ने से पहले अपन जो तीन पॉइंट है उनको एक बार क्लियर कर लेते हैं। यहाँ पे तीन वर्ड्स हैं, heart attack, cardiac arrest and heart failure. Mostly अगर इन वर्ड्स को देखें तो ये सिमिलर ही रखते हैं कि इनका मीन एक ही होगा, यही सोचते हैं हम। बट मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि इनमें क्या डिफरेंस होता है। जो heart attack होता है इसमें कंडीशन क्या होती है या प्रॉब्लम क्या होती है कि जो मायोकार्डियम मसल्स है या हार्ट की जो मसल्स है उनको अगर किसी वजह से अगर ब्लड प्रॉपरली नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, लाइक कोरोनरी आर्टरी डिजीज़, उसमें क्या होता है, कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज की वजह से हार्ट मसल्स को प्रॉपरली ब्लड नहीं मिल पाता है। तो अगर मायोकार्डियम मसल्स को प्रॉपरली ब्लड नहीं मिल पा रहा है, जिस वजह से ऑक्सीजन की कमी की वजह से वहाँ पे अगर मसल्स की डेथ हो रही है, ठीक है, धीरे धीरे जो मसल्स की डेथ हो रही है ऑक्सीजन कमी की वजह से, उस कंडीशन को बोलते हैं heart attack, ठीक है। सेकंड वन है कार्डियक अरेस्ट। कार्डियक अरेस्ट क्या होता है कि मीन्स ऐसी कोई कंडीशन जिसमें हार्ट सडनली बीट करना बंद कर दे, यानी हार्ट धड़कना, अपना काम करना बंद कर दे सडनली, तो उस कंडीशन को बोलते हैं cardiac arrest. Cardiac sorry heart attack cardiac arrest को मीन्स आगे प्रोग्रेस कर सकता है, ठीक है। अब थर्ड वन आता है अपना जो आज का टॉपिक है Heart Failure. ये क्या होता है कि जब हार्ट प्रॉपरली ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा है, ब्लड पंप करने में फेल हो रहा है, ठीक है, आगे ब्लड को बॉडी में नहीं पहुंचा पा रहा है हार्ट, तो उस कंडीशन को बोलते हैं Heart Failure, ठीक है। तो ये तीनों वर्ड्स का डिफरेंस थोड़ा सा हो गया। अब बात करते हैं अपन अपने Heart Failure की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है heart failure also term as congestive heart failure. इसको Congestive Heart Failure भी कहा जाता है। कंजेशन का मतलब क्या होता है कि जब ब्लड जमा होने लग जाए, ठीक है, जितनी लिमिट है उससे ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में अगर ब्लड जमा होने लग जाए तो उसको क्या बोलते हैं, कंजेशन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है it is a condition in which heart is unable to pump adequate blood supply to the body. जैसा मैंने आपको बताया Heart Failure कंडीशन में क्या होता है, हार्ट पूरी तरह से ब्लड को पंप नहीं कर पाता है, बॉडी में ब्लड को नहीं पहुंचा पाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, Heart Failure. नेक्स्ट पॉइंट है Heart failure can affect the right और left side of the heart और बोथ एट सेम टाइम। यानी कि जो दो साइड होते हैं हार्ट के, एक तो होता है लेफ्ट साइड, एक होता है राइट साइड और एक होता है लेफ्ट साइड, ठीक है। तो Heart failure दोनों में से किसी भी साइड हो सकता है, इस साइड भी हो सकता है, राइट साइडेड लेफ्ट साइडेड भी हो सकता है, या दोनों एक साथ प्रेजेंट हो सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है इट मे बी एक्यूट और क्रोनिक। एक्यूट का मतलब कि जब सड सॉरी जो सिम्टम्स है वो सडनली एराइज हो रहे हैं, ठीक है, कंडीशन एक सडन वे में आ रही है तो उसको बोलते हैं एक्यूट। क्रोनिक कब बोलते हैं? जब कंडीशन प्रोलोंग टाइम तक चल रही है, धीरे धीरे प्रोग्रेस कर रही है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं क्रोनिक। तो Heart failure दोनों टाइप का हो सकता है, एक्यूट भी हो सकता है और क्रोनिक भी हो सकता है। नेक्स्ट इसके बाद अपन बात करें इसकी कॉजेज की कि क्या क्या वजह होती है जिस वजह से Heart failure हो सकता है। फर्स्ट वन है कोरोनरी आर्टरी डिजीज। जैसा मैंने आपको बताया कि अगर कोरोनरी आर्टरी में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए लाइक एथेरोस्क्लेरोसिस वगैरह, जिसमें क्या होता है जो ब्लड वेसल्स या जो कोरोनरी आर्टरी है उनमें जो है फैटी सबस्टेंसेस जमने लग जाते हैं, जिस वजह से यहाँ ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से ब्लड आगे नहीं जा पाता है। तो अगर हार्ट की मसल्स को ब्लड ही नहीं मिलेगा, हार्ट को ब्लड ही नहीं मिलेगा काम करने के लिए, तो काम कैसे करेगा, ठीक है। तो अगर ब्लड नहीं मिल रहा है, हार्ट को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, तो हार्ट अपना काम नहीं कर पाएगा और क्या कंडीशन देखने को मिलेगी, Heart failure. सेकंड वन है कार्डियोमायोपैथी। इस कंडीशन में क्या होता है कि जो पेरिकार्डियल एफ्यूजन या पेरिकार्डाइटिस की कंडीशन लाइक होती है, जिनमें क्या होता है कि जो पेरिकार्डियम लेयर है, हार्ट की जो कवरिंग है उसके अंदर फ्लूइड जमा हो जाता है, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई वजह जिस वजह से हार्ट प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पा रहा है, ठीक है, अगर हार्ट प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स यहाँ पे नहीं हो पाएगा तो आगे ब्लड पंप नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो कार्डियोमायोपैथी में क्या होता है कि हार्ट प्रॉपरली ना तो कॉन्ट्रैक्ट हो पाता है ना रिलैक्स हो पाता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में भी Heart failure हो सकता है, धीरे धीरे प्रोग्रेस करे अगर कंडीशन। ओके, नेक्स्ट वन है हार्ट वाल्व डिजीज। जो हार्ट के जो वाल्व्स होते हैं, ठीक है, या तो हार्ट के जो वाल्व चेम्बर्स के बीच में जो वाल्व होते हैं, या जो पल्मोनरी वेन और जो पल्मोनरी आर्टरी, सॉरी जो पल्मोनरी ये आर्टरी और ये पल्मोनरी वेन, इनके अंदर अगर कोई जो मीन्स वाल्व है या जो एरोटा के अंदर वाल्व है उनके उसके अंदर किसी तरह की अगर प्रॉब्लम हो लाइक स्टीनोसिस वगैरह, ठीक है, या मीन्स वाल्व है जो प्रॉपरली बंद नहीं हो पा रहे हैं, क्लोज नहीं हो पा रहे हैं या खुल नहीं पा रहे हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि ब्लड को आगे जाने में दिक्कत होगी। ओके, और अगर ब्लड आगे नहीं जाएगा तो हार्ट को ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, ज़्यादा काम करना पड़ेगा हार्ट ब्लड को आगे पहुंचाने के लिए, तो उस कंडीशन में भी Heart Failure हो सकता है। नेक्स्ट वन है एमआई, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन या मायोकार्डियल इस्चीमिया। इस कंडीशन में क्या होता है कि हार्ट की मसल्स को ब्लड सप्लाई नहीं मिलने की वजह से वहाँ के जो ब्लड टिश्यू, सॉरी, जो हार्ट के जो मसल्स है, टिश्यूज है, उनकी डेथ होने लग जाती है, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी हार्ट फेल हो सकता है। नेक्स्ट वन है हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन कंडीशन में क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, ठीक है। अब इसका क्या होता है, जैसा मैं आपको बताऊं पल्मोनरी हाइपरटेंशन, अपन ने पल्मोनरी एडिमा पढ़ा था जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो पल्मोनरी हाइपरटेंशन की कंडीशन है पल्मोनरी सर्कुलेशन में, ठीक है, पल्मोनरी सर्कुलेशन जो हार्ट और लंग्स के बीच में होता है, तो अगर मान लो ये हार्ट है, यहाँ से जो मतलब ब्लड आगे जाना है, बट यहाँ पे जो पल्मोनरी सर्कुलेशन है इसमें हाइपरटेंशन की कंडीशन है, तो क्या होगा, यहाँ से ब्लड आगे नहीं जा पाएगा। या एरोटा में हाइपरटेंशन की कंडीशन है तो क्या होगा, लेफ्ट से वेंट्रिकल से ब्लड आगे नहीं जा पाएगा। तो अगर हाइपरटेंशन है ब्लड वेसल्स में तो क्या होगा, ब्लड आगे नहीं जा पाएगा, तो उस कंडीशन में भी हार्ट फेल हो सकता है। नेक्स्ट वन है एम्फाइसेमा। एम्फाइसेमा एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर होता है जिसमें क्या होता है कि जो लंग्स में जो एल्वियोलाई पाई जाती है उन एल्वियोलाई का डिस्ट्रक्शन होने लग जाता है, यही होता है एम्फाइसेमा में। तो अब इस कंडीशन में क्या होगा कि अगर यहाँ पे ये डिस्ट्रक्शन हुआ इनका, तो एल्वियोलाई का काम क्या है, ऑक्सीजन को ब्लड में पहुंचाना, यहाँ से ऑक्सीजन ब्लड में जाती है। अब अगर एल्वियोलाई डिस्ट्रॉय हो जाए तो ब्लड में ऑक्सीजन नहीं होगी, ठीक है। तो अगर ब्लड में ऑक्सीजन नहीं होगी तो हमारी बॉडी में क्या होगा, ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाएगी, और अगर ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाएगी तो हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ेगा बॉडी को ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने के लिए, और अगर हार्ट ज़्यादा काम करेगा, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी हार्ट फेल हो सकता है। Do you understand? Next one है इन्फेक्शन। अब इन्फेक्शन यहाँ पे लाइक पेरिकार्डाइटिस, मायोकार्डाइटिस या एंडोकार्डाइटिस, ये क्या होता है, जो हार्ट का जो इन्फेक्शन है, आउटर, मिडिल और जो इनर लेयर है, इनमें अगर किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए, ठीक है, तो उस वजह से भी हार्ट फेल हो सकता है। ओके, नेक्स्ट वन है डायबिटीज। डायबिटीज की वजह से कैसे हो सकता है हार्ट फेल? अगर किसी पर्सन को डायबिटीज लंबे टाइम से चल रही है, ठीक है, और वो अगर अपना जो मेडिकेशंस वगैरह वो भी टाइमली नहीं ले रहा है, तो क्या होगा, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा, यही होगा डायबिटीज कंडीशन में। और अगर ग्लूकोज का ले-, ग्लूकोज का लेवल लंबे टाइम तक ब्लड में इंक्रीज रहेगा तो ये क्या करेगा, ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। जो ग्लूकोज का लेवल बढ़ा हुआ है ब्लड में, वो एक तो ब्लड वेसल्स को नुकसान पहुंचाएगा, दूसरा हार्ट मसल्स जो है उनको नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। तो उस कंडीशन की वजह से भी हार्ट फेल हो सकता है। नेक्स्ट वन है लास्ट एनीमिया। जो सीवियर एनीमिया होता है, एनीमिया कंडीशन में क्या होता है, आरबीसी कमी हो जाती है या आरबीसी की जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होगी तो बॉडी को ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ेगी, और जैसे ही बॉडी को ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ेगी तो हार्ट को भी ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, Heart failure के चांस होंगे। एनीमिया में भी हार्ट फेल हो सकता है बट सीवियर एनीमिया में, ओके। सो ये यहाँ पे कॉजेस की बात हो गई। नेक्स्ट वन, अब इसके बाद बात करते हैं अपन इसके Types की। तो Heart failure को मेनली दो Types में डिवाइड किया गया है, left sided heart failure and right sided heart failure, okay. Next one एक और इसका टाइप है यहाँ पे, it may also classified into systolic और diastolic heart failure. Right sided और left sided heart failure के अलावा Heart failure को एक और टाइप में डिवाइड करते हैं, सिस्टोलिक या Diastolic Heart failure. इसके बारे में आगे आपको मैं बताऊंगा क्या होता है। सो अपन पहले बात करते हैं Left Sided Heart Failure की। ये क्या होता है, it is most common type of heart failure, यानी कि सबसे ज्यादा जो टाइप देखने को मिलता है वो कौन सा होता है, Left Sided. और Left Sided ही right sided heart failure को प्रमोट करता है, यानी कि पहले अगर लेफ्ट साइड में फेल होगा हार्ट तो राइट साइड भी हार्ट, मतलब राइट साइड का हार्ट भी फेल होने के चांस होंगे। कैसे होंगे मैं आपको इसको भी आगे बताऊंगा। तो नेक्स्ट पॉइंट है, the left ventricle pumps oxygen rich blood to the rest of body, okay. So ये सबसे मोस्ट कॉमन टाइप होता है Heart failure का भी। और आपको ये पता है कि लेफ्ट वेंट्रिकल का काम क्या होता है, पूरी बॉडी में ब्लड को पंप करना, ठीक है, यही काम होता है Left Sided का। नेक्स्ट पॉइंट है, left sided heart failure occurs when left ventricle does not pump blood efficiently. जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो पूरी बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करता है या ब्लड को पहुंचाता है। अब अगर मान लो वही लेफ्ट वेंट्रिकल अपना काम प्रॉपरली नहीं कर पा रहा है तो पूरी बॉडी में ब्लड नहीं जा पाएगा, ठीक है। और अगर बॉडी में ब्लड नहीं जा पाएगा तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, left sided heart failure, okay. So अब इसकी बात करते हैं अपन पैथोफिजियोलॉजी की।
ड्यू टू ईटियोलॉजिकल फैक्टर्स, यानी कि जो भी कॉजेस होती है उस वजह से क्या होता है, left ventricle enables to pump blood in aorta. जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो ब्लड को आगे पंप नहीं कर पाता है, ठीक है। अब जो ब्लड आगे नहीं जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल से, उस वजह से क्या होगा, blood back flows into right atrium and pulmonary circulation, यानी कि जो ब्लड आगे नहीं जा रहा है लेफ्ट वेंट्रिकल से, वो कहाँ जमा, वापस बैक फ्लो हो जाने लग जाएगा, मीन्स पीछे जाने लग जाएगा, एक तो लेफ्ट एट्रियम में, दूसरा पल्मोनरी सर्कुलेशन में। ओके, तो जिस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा, pulmonary congestion and pulmonary oedema, ठीक है। तो अब मैं इसको एक आपका डायग्राम बना के आपको समझा देता हूँ, जिनको अगर मान लो हार्ट का इतना आइडिया नहीं है तो देख लीजिए, ये एक मतलब सिंपल सा डायग्राम है। ये हार्ट के चार चैम्बर है, यहाँ से हार्ट में ब्लड आता है, ठीक है। यहाँ जो राइट एट्रियम में आता है वेना केवा से, और राइट एट्रियम से कहाँ जाता है, राइट वेंट्रिकल में। अब जो राइट वेंट्रिकल है इससे कहाँ जाएगा ब्लड, पल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है। अब ये पल्मोनरी आर्टरी ब्लड को कहाँ ले जाती है, लंग्स के अंदर, और लंग्स से वापस ब्लड प्यूरिफाइड होके कहाँ आता है, लेफ्ट एट्रियम में। ओके, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है और लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा में जाता है। तो अब ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, अगर ये प्रॉपरली ब्लड को आगे नहीं पहुंचा पा रहा है, आगे ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा है एरोटा में, तो क्या के मतलब यहाँ पे क्या कंडीशन देखने को मिलती है कि यहाँ जो ब्लड जमा है वो क्या होगा, उसका बैक फ्लो होगा कहाँ, लेफ्ट एट्रियम। लेफ्ट एट्रियम से कहाँ जाएगा वापस ब्लड, वापस पल्मोनरी सर्कुलेशन में चला जाएगा, ठीक है। तो जो ब्लड पल्मोनरी सर्कुलेशन में वापस जा रहा है उस वजह से यहाँ क्या देखने को मिलेगा, कंजेशन, यानी कि पल्मोनरी कंजेशन। कंजेशन का मतलब क्या होता है, जब लिमिट से ज्यादा ब्लड वहां पे जमा होने लग जाए तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, कंजेशन। तो पल्मोनरी कंजेशन होगा और कंजेशन की वजह से क्या कंडीशन एराइज होगी, एडिमा, यानी लंग्स और जो लंग टिश्यूज है उनमें एडिमा हो जाएगा, ठीक है। तो समझ गए आप लेफ्ट साइडेड heart failure में क्या कंडीशन होती है, ठीक है। यहाँ से जो बैक फ्लो हो रहा है उस वजह से पल्मोनरी कंजेशन होगा और पल्मोनरी एडिमा होगा। ये बात ध्यान रखना, ये दो पॉइंट नोट करके रखना, ठीक है। तो अब अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप की तरफ। सॉरी, इससे पहले अपन इसकी साइन एंड सिम्टम्स देख लेते हैं थोड़े। सॉरी, वीडियो थोड़ी ज़्यादा लंबी हो रही है आज। चलिए, तो पहली जो सिम्टम है इसमें डिस्निया देखने को मिलेगा। दूसरा, रेड्यूस ऑक्सीजन सेचुरेशन, यानी कि जो ऑक्सीजन जो टिश्यूज़ में प्रेजेंट है उसकी कमी हो जाएगी, मतलब वो टिश्यूज़ में ऑक्सीजन कम हो जाएगी तो ऑक्सीजन सेचुरेशन भी कम हो जाएगी, ठीक है। डिस्निया का मतलब क्या होता है? ब्रीथिंग डिफिकल्टी। नेक्स्ट वन है एबनॉर्मल हार्ट साउंड, यानी पर्सन का जो है डिसरिथमिया की कंडीशन भी यहाँ पे देखने को मिल सकती है, ठीक है। नेक्स्ट वन है एबनॉर्मल लंग साउंड, जो लंग्स के जो साउंड है वो भी एबनॉर्मल प्रेजेंट रहेंगे। क्यों रहेंगे? क्योंकि लंग्स में भी फ्लूइड जमा हो रहा है, ओके। नेक्स्ट है नॉक्चुरल डिस्निया, रात के टाइम, नॉक्चुरल का मतलब नाइट में, रात के टाइम पर्सन को ब्रीथिंग डिफिकल्टी होगी। नेक्स्ट वन है ओलिग्यूरिया, यानी कि जो यूरिन का जो एक्सक्रीशन है वो कम हो जाएगा, उस कंडीशन क्या बोलेंगे? ओलिग्यूरिया। नेक्स्ट वन है डिस्टर्बेंस रिलेटेड टू सीएनएस, यहाँ पे सीएनएस जो नर्वस सिस्टम है उससे रिलेटेड भी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, लाइक कंफ्यूजन और डिजीनेस। ये क्यों देखने को मिलेगी? क्योंकि अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजनेटेड ब्लड आगे नहीं जाएगा हार्ट से तो बॉडी को भी हार्ट ब्लड नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर ब्रेन को भी ब्लड नहीं मिलेगा तो वहां पे पर्सन को कंफ्यूजन और डिजीनेस टाइप कंडीशन देखने को मिलेगी। नेक्स्ट वन क्या देखने को मिलेगा? साइनोसिस। साइनोसिस का मतलब होता है ब्लूइश डिस्कलरेशन ऑफ स्किन, ठीक है। टिश्यूज में अगर ऑक्सीजन नहीं रहेगी तो स्किन नीली पड़ जाएगी। नेक्स्ट वन पाल्पिटेशन। पाल्पिटेशन का मतलब होता है कि जो पर्सन की हार्ट रेट है, जो हार्ट बीट है वो इंक्रीज हो जाएगी, रैपिड ब्रीथिंग, रैपिड बीटिंग होएगी हार्ट की, ओके। नेक्स्ट वन है रेस्टलेसनेस। अगर पर्सन को प्रॉपरली ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो पर्सन को बेचैनी होगी, ओके। नेक्स्ट वन है वीकनेस। पर्सन वीक रहेगा क्योंकि मसल्स को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। नेक्स्ट वन डायफोरेसिस कंडीशन भी यहाँ पे रहेगी, यानी एक्सेसिव स्वेटिंग होएगी, पसीना आएगा पर्सन को बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट वन chest pain भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है हार्ट मसल्स में ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से, ओके। नेक्स्ट वन है pulmonary hypertension and pulmonary oedema, जो यहाँ पे पल्मोनरी कंजेशन हो रहा है, ठीक है, जो ब्लड बैक फ्लो हो रहा है जिस वजह पल्मोनरी कंजेशन हो रहा है, उस वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगी, एक तो पल्मोनरी एडिमा रहेगा और पल्मोनरी हाइपरटेंशन प्रेजेंट रहेगी, ओके। सो ये left sided heart failure की बात हो गई। आई थिंक ये वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, तो जो इसका जो right sided heart failure है वो और जो इसका मैनेजमेंट है वो हम सेकंड पार्ट में पढ़ लेंगे। तो अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लेना। Thank you.